हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है alok bajpai और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Unacademy PSC Sankalp official YouTube channel पर। सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। और इस चैनल पर आप लोगों के लिए जितनी भी State PSC एग्जाम्स हैं, चाहे वो राजस्थान का है, मध्य प्रदेश का है, बिहार का है, उत्तर प्रदेश का है, छत्तीसगढ़ का है या उत्तराखंड का है, इन सारे psc एग्जाम की तैयारी आप लोग one stop solution PSC Sankalp channel पर कर सकते हैं। तो आज उन्हीं हम जॉब्स के बारे में, नौकरियों के बारे में आज की क्लास में बातचीत करने वाले हैं। आप लोग यहाँ पर एक डिटेल देख सकते हैं। नौकरियों का सवाल, रेलवे, गृह, रक्षा और डाक विभाग में बहुत अधिक पद रिक्त हैं। देखिए, केंद्र सरकार में 9.8 लाख पद खाली हैं, इनमें से 8 लाख पद चार मंत्रालयों में हैं। तो ये ओवरऑल एक आंकड़ा प्रसारित किया गया था अभी हाल ही में। इस आंकड़े के अनुसार ऐसा माना जा रहा है कि भाई वर्कलोड दोगुना है, यानी कि एक आदमी दो आदमियों के बराबर काम कर रहा है। और यह स्थिति किसी एक डिपार्टमेंट में नहीं, ये बहुत सारे मंत्रालयों में है, बहुत सारे सरकारी विभागों में है, चाहे वो विज्ञान तकनीक का विभाग हो, चाहे वो मौसम विभाग हो, चाहे वो आपका जल संसाधन विभाग है या पृथ्वी विभाग है या आपका पर्सनल ट्रेनिंग का विभाग है, सांख्यिकी विभाग है, अंतरिक्ष विभाग है। इन सारे पदों की मैं बात, सारे डिपार्टमेंट्स की, सारे विभागों की बात मैं कर रहा हूं। तो यहां पर इस न्यूज को लाने का जो मेन मकसद है, आप लोग समझ जाइए कि यहां पर केंद्र सरकार 78 मंत्रालय विभागों में स्वीकृति 40 लाख पदों में से 9.8 लाख ये पद आपके खाली हैं, जिसमें से चार मंत्रालय मुख्य मुख्य हैं। रेल मंत्रालय में बहुत सारी वैकेंसीज हैं जो आपकी एकदम लाइनअप हैं, तो ये नोटिफिकेशन आपके लिए आ सकते हैं। गृह मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय और डाक विभाग में ही 35 से 35 लाख से अधिक पद मंजूर हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा डाक विभाग में बहुत सारी डाक सहायकों की नियुक्ति की गई थी। बहुत सारे जो रूरल एरियाज पर, ग्रामीण एरिया पर बहुत सारे डाक सहायकों की नियुक्ति की गई थी। तो डाक विभाग में भी आपका नियुक्ति का कार्य चल ही रहा है, ठीक है। तो अगर ये मंत्रालय मिला दिए जाए, रेलवे, गृह, रक्षा और डाक, 35 लाख से अधिक पद यहां पर मंजूर भी हैं, जिसमें से साढ़े बाईस यानी कि 8 लाख पद खाली पड़े हुए हैं। इतने मंजूर हैं, इतने आपके खाली पड़े हैं। सबसे ज्यादा दो लाख चौरानवे हजार पद रेलवे में खाली है और रेलवे में खाली हैं दो लाख चौरानवे हजार। तो देखिए, हम लोग देते हैं एग्जाम, आप लोगों का होता है, एनटीपीसी का होता है एग्जाम, ग्रुप डी का एग्जाम होता है, तो ये आरआरसी जो कराते हैं ना, तो ये सारा का सारा एग्जाम होता है, ये सारे पद भरे ही जा रहे हैं। लेकिन और भी पद इस जो सर्वे है इसके अनुसार आपके खाली हैं। सबसे ज़्यादा ये आप देख सकते हैं रेलवे में, रक्षा मंत्रालय में भी जो सिविल गैर सैनिक हैं, यानी कि सिविल जो सिविल की जो भर्ती होती है रक्षा मंत्रालय से रिलेटेड गैर सैनिक, तो उसके भी बहुत सारे पद खाली हैं, यहाँ पर देख सकते हो। डाक विभाग में भी बहुत सारे पद खाली हैं, नब्बे हजार से ज़्यादा पद अभी तक नहीं भरे गए हैं डाक विभाग में। सबसे ज़्यादा खराब स्थिति साइंस एंड टेक्नोलॉजी की है और इस विभाग में कुल बारह हजार चार सौ बयालीस पद स्वीकृत हैं, जिसमें से आठ हजार पाँच सौ तैंतालीस पद खाली हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ की बात कर रहे हैं तो वहां पर एक सौ उनतीस पद रिक्त हैं। इसी तरह राष्ट्रपति भवन में भी इक्यानवे और कैबिनेट सचिवालय में चौवन पद खाली हैं। केंद्र ने खाली पदों की जानकारी संसद में अभी हाल ही में पेश की थी और कार्मिक विभाग के मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं, इन्होंने संसद में कहा कि ये आंकड़े इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक के हैं। ठीक है भाई, उन्होंने सीधे कहा ये जो आंकड़े हैं वो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक के हैं। एक लाख सैंतालीस हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया जो है इनमें से शुरू हो चुकी है, लेकिन उसके अभी जो डेटा है, जो कह सकते हो उसका जो आंकड़ा है वो भी यहाँ पर प्रसारित नहीं है। नीचे आप देख सकते हो जो प्रशासनिक अमला होता है, जो हम लोग कहते हैं जिले में सर्वोच्च अधिकारी है, एक पुलिस व्यवस्था को देखते हैं और आईपीएस अधिकारी होता है, और एक प्रशासनिक व्यवस्था को देखते हैं वो आईएएस अधिकारी होता है। वहां पर भी अगर हम देखें आईएएस के एक हजार चार सौ बहत्तर और आईपीएस के आठ सौ चौसठ पद रिक्त हैं। केंद्र ने संसद में बताया कि आईएएस अफसर चौदह सौ बहत्तर पद खाली हैं और इसी तरीके से आठ सौ चौसठ पद आपके आईपीएस के खाली हैं। ठीक है, आईएफएस जिसको हम लोग कहते हैं ना, आईएफएस के एक हजार सत्तावन पद खाली हैं। देश में आईएएस के छह हजार सात सौ उन्नासी और आईपीएस के चार हजार नौ सौ चौरासी और आईएफएस के तीन हजार एक सौ इक्यानवे पद स्वीकृत हैं। इतने पद स्वीकृत भी हैं। ठीक है भाई, याद रहेगा। इससे देखें तो आईएएस के बाईस परसेंट, आईपीएस के सत्रह परसेंट और आईएफएस के तैंतीस परसेंट पद अभी नहीं भरे गए हैं। तो ये जब भी जाता है अध्याचन कमीशन के पास जाता है, भाई संघ लोक सेवा आयोग के पास जाता है। भाई संघ लोक सेवा आयोग का कार्य है परीक्षाएं कराना। जितने भी रिटायरमेंट होते हैं, जितनी भी पद खाली होते हैं, ठीक है ना, जहाँ जहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है जिन विभागों से, उनका एक अधियाचन तैयार होता है और वो बाकायदा सरकार भेजती है कहाँ पर, कमीशन के पास। कमीशन का काम है नियुक्ति करना नहीं, कमीशन का काम है एग्जाम कंडक्ट कराना। उसने कह दिया कमीशन ने कि भैया ये ये व्यक्ति जो हैं वो इस परीक्षा के लिए उपयुक्त पाए गए और इस पद के लिए उपयुक्त पाए गए हैं, ये ये चरण पास करके ये एग्जाम में सेलेक्ट हुए हैं, तो मेरे हिसाब से, मेरे अकॉर्डिंग कमीशन कहता है ये इस नियुक्ति के लिए पात्र विद्यार्थी हैं। अब ये सिफारिश करता है, यानी कि कमीशन जो है वो हमेशा सरकार से नियुक्ति की सिफारिश करता है। तो हमेशा आपने देखा होगा कमीशन कभी भी नियुक्ति पत्र नहीं देता, नियुक्ति पत्र हमेशा सरकार के द्वारा दिया जाता है। अब एक चीज और देखने में आई है कि यूपी पीसीएस की बात करें या किसी भी स्टेट पीसीएस की बात करें, तो वहाँ पर हमको एक बात ज़रूर देखने में आई है, जो ट्रेनिंग का प्रोसेस था, वो ट्रेनिंग का प्रोसेस अब बीच बीच में हो रहा है, सीधे नियुक्ति दे दी गई। जैसे मान लीजिए लोक सेवा आयोग से अभी हाल ही में नियुक्ति हुई आपकी जीआईसी में प्रवक्ता की, तो जीआईसी में प्रवक्ता की नियुक्ति सीधे उनको नियुक्ति दी गई। जिले स्तर पर है, जिले स्तर पर जो वहाँ के जो नुमाइंदे हैं प्रशासन के कह सकते हैं, जो वहाँ पर विधायक हैं या जो मंत्री हैं, उनके द्वारा जो उस जिले में चयनित अभ्यर्थी हैं उनको नियुक्ति पत्र दे दिया गया। कुछ नियुक्ति पत्र मुख्यमंत्री जी ने दिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमेशा होता रहा है, चाहे वो जिला विकलांग कल्याण अधिकारी हो, जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी हो, जिला पूर्त अधिकारी हो, तो इनके बीच बीच में ट्रेनिंग कराने का जो ये नया ट्रेंड जो है हम लोग कह सकते हैं, वो इसीलिए है क्योंकि कार्य ज़्यादा है, अधिकारी कम हैं, तो बीच बीच में ट्रेनिंग होती रहती है ताकि जो प्रशासनिक कार्य हैं वो भी बहुत अच्छी तरीके से होते रहें और जो ट्रेनिंग का सेटअप है वो भी बीच बीच में सेशंस के माध्यम से होता रहे। तो ये बुद्धिमानी है, सरकार का एक अच्छा निर्णय होता है। तो आज इस वीडियो को लाने का जो मेन मकसद है, आप देख सकते हैं इतने सारे ये यहाँ पर पद दिए गए हैं, देख सकते हैं कितने स्वीकृत हैं, कितने खाली हैं, ये पूरा ब्यौरा है। तो आप लोग बिल्कुल तैयार हो जाइए। जो विद्यार्थी स्टेट psc की तैयारी करते हैं वो हमेशा यूपीएससी का एग्जाम जरूर देते हैं, क्योंकि यूपीएससी में सिलेक्ट होना हर एक विद्यार्थी का सपना जरूर होता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई विद्यार्थी उत्तर प्रदेश का रहने वाला है तो वो वरीयता देता है उत्तर प्रदेश पीसीएस को और सबसे ऊपर रखता है भाई यूपीएससी को। यूपीएससी नहीं तो फिर अपना स्टेट का पीसीएस अधिकारी बनना चाहता है। ऐसे ही एमपी वाला है, वो यूपी का, वो एमपी का प्रायोरिटी रखता है, उससे ऊपर यूपीएससी रखता है। लेकिन जितने भी विद्यार्थी हैं मुखर्जी नगर में रहने वाले या करोल बाग में रहने वाले, वो सभी जान, जानते हैं ना हम लोग, दो सेंटर माने जाते हैं, एक हिंदी मीडियम का, एक इंग्लिश मीडियम का, जो यूपीएससी का मुख्य केंद्र माना जाता है, जहां पूरे भारतवर्ष से अभ्यर्थी जाकर के तैयारी करते हैं। तो जब ये तैयारी करते हैं तो जितने भी स्टेट होते हैं उन सभी स्टेट के फॉर्म भरते हैं, वहां से मूव करके वो एग्जाम देते हैं और जो सफलता का रेशियो है वो भी अच्छा खासा है। ऐसा नहीं है यूपी वाले बहुत सारे विद्यार्थी बिहार में बीपीएससी में सेलेक्ट हुए हैं। मैं जानता हूं कम से कम 20-25 लोगों को जो यूपी से बिलोंग करते हैं और बीपीएससी में कोई आरडीओ है, कोई एसडीएम है, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं मेरे परिचित में भी। और इसी तरीके से एमपी में, एमपी का कोई विद्यार्थी है तो वो यूपी में कार्य कर रहा है, यूपी में सीटीओ है, यूपी में जिला कृषि अधिकारी है, यूपी में बेसिक शिक्षा अधिकारी है। तो हमेशा मेरे कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई विद्यार्थी आपका बेरोजगारी के दौर से गुजरता है तो वो सोचता है यार मेरी कमीशन की तो तैयारी चली रही है, तो बिल्कुल क्यों ना यूपी दे रहे हैं तो एमपी भी दें, एमपी दे रहे हैं तो राजस्थान भी दें, और बिल्कुल देना भी चाहिए। तो इसीलिए PSC Sankalp का ये आपका मुख्य मोटो है कि आप अधिक से अधिक psc एग्जाम अगर आप एक स्टेट का दे रहे हैं तो दूसरे स्टेट को भी कवर करके बढ़िया से तैयारी करके जुड़ते रहिएगा। तो इसी तरीके से जो जानकारियां हैं वो हम आपके साथ में शेयर करते रहेंगे। अगर हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.